हेलो एवरीवन, मैं हूं अभिषेक गुप्ता और आप सभी का gate academy plus में स्वागत है। जैसे कि हम लोग प्रीवियस लेक्चर की बात करते हैं तो हम वहां पर ये देखे थे कि आपका जो है गैस पावर प्लांट जो है कौन से साइकिल पर वर्क करता है, ब्रेटन साइकिल पर वर्क करता है। ठीक है, तो वहां तक समझ आ गया। तो अब वर्किंग प्रिंसिपल मैंने आप लोग को बता दिया था कि कैसे वर्क करने वाला है आपका gas power cycle. Clear that, वहां तक क्लियर है आप लोग को। अब आज की क्लास में मैं क्या करने वाला हूं, जो ओपन ब्रेटन साइकिल है या सिंपल आइडियल साइकिल है उसका हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं। ठीक है, क्या क्या देखेंगे वहां पर, एजम्पशंस देखेंगे, क्या क्या एजम्पशंस हम लेने वाले हैं। Then after क्या करने वाला हूँ, उस साइकिल का आपका derivation, that means thermal efficiency का हम लोग डेरिवेशन डिराइव करेंगे और क्या क्या इफेक्ट होगा हम यहाँ पर देखने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए मैं एक बेस क्या लेके आया हूँ आज, ideal open gas turbine cycle. तो आइडियल साइकिल क्या होता है आपका, ब्रेटन साइकिल होता है। ठीक है, गैस पावर साइकिल में आइडियल साइकिल क्या होता है, ब्रेटन साइकिल होता है। जैसे कि स्टीम पावर प्लांट में कौन सा साइकिल आइडियल होता है आपका, आइडियल साइकिल क्या है स्टीम पावर प्लांट के लिए, रैंकाइन साइकिल। तो similar to gas power plant के लिए आपके पास क्या है, ब्रेटन साइकिल या फिर ब्रेटन साइकिल बोलते हैं कई लोग। ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे, ब्रेटन साइकिल। तो ये बेसिक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका ये हो गया कि आपका गैस पावर प्लांट में कौन सा साइकिल वर्क करता है, आपका ब्रेटन साइकिल होता है। ये एक्सटर्नल कंबर्सन इंजन्स बोल सकते हैं। ठीक है, जैसे इंटरनल कंबर्सन इंजन क्या आईसी इंजन्स में देखे थे हम लोग, ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल। ठीक है, तो सिमिलर टू ब्रेटन साइकिल क्या होता है, एक्सटर्नली बर्न करते हैं फ्यूल को, क्या करेंगे, एक्सटर्नली बर्न करके उसका हीट को हम लोग यूज करने वाले हैं। तो ये बेसिक बेसिक्स है, इस बेसिक आप लोग को पता होना चाहिए, फंडामेंटल जो है ना पता होना चाहिए। तो हम देखते हैं कैसे वर्क करेगा और इसका एजम्पशंस देखेंगे, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, डेरिवेशन डिराइव करेंगे किसका, आपका एयर स्टैंडर्ड ब्रेटन साइकिल का थर्मल एफिशिएंसी का डेरिवेशन। तो ये जो क्लासेस हैं आपके सेमेस्टर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, डेफिनेटली ये क्वेश्चन आएगा ही। मान के चलो आपको डेरिवेशन पूछा जाता है ब्रेटन साइकिल का कि draw the PV and TH diagram for Brayton cycle, या फिर फाइंड आउट या फिर determine the thermal efficiency of the Brayton cycle, ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आप लोग के। क्लियर, तो हम स्टार्ट करते हैं, चलो देखते हैं। पहले मैं आप लोग को और बता देता हूं कैसे आपको ओपन साइकिल जो है वर्क करने वाला है। देखिए क्या होता है, सिंपल से समझिएगा। ठीक है, आप क्या करेंगे, जो बेसिक कंपोनेंट होता है गैस पावर प्लांट में क्या क्या होता है आपका, फर्स्ट जो होता है आपका गैस कंप्रेसर हो गया, सेकंड जो है आपका कंबर्सन चैम्बर्स हो गए, और थर्ड क्या है, गैस टर्बाइन हो गया। बेसिक कंपोनेंट्स है। ठीक है, अब ये कैसे वर्क करेगा और कैसे सीरीज में अरेंज रहेगा हम लोग यहाँ देखेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, ओपन साइकिल में एटमॉस्फेरिक से एयर को सक कर लेंगे। ठीक है, एटमॉस्फेरिक से क्या कर दिए हम लोग, एयर को ले लिए, है ना। एयर को लेने के बाद उसको क्या कर दिए अपन, कंप्रेसर में सेंड कर दिए। कहाँ सेंड कर दिए, कंप्रेसर में। तो कंप्रेसर के लिए इनलेट क्या हो जाएगा, कंप्रेसर में इनलेट कहाँ से आया, एटमॉस्फेरिक एयर आया। इनलेट क्या है, एटमॉस्फेरिक एयर। तो यहाँ का pressure P1 and temperature T1 ले लिए, ठीक है। अब कंप्रेसर क्या करेगा भाई, जो आपका वर्किंग फ्लूइड गैस हमने कंसीडर किया है उसको इनलेट लिया, उसको क्या करेगा, कंप्रेस कर देगा। और कंप्रेस करने के बाद क्या होता है, उसका प्रेशर और टेम्परेचर क्या होगा आपका, इंक्रीज हो जाएगा। जितना आपको रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग हम उसको कंप्रेस करेंगे। क्लियर। तो कंप्रेसर का प्रोसेस क्या बोलेंगे हम, यहाँ पर होता है process isentropic compression, isentropic compression, ठीक है, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन हो गया, ठीक। तो कंप्रेस करने के बाद आपको जो वर्किंग फ्लूइड जो गैस है उसका क्या होगा, प्रेशर और टेम्परेचर इंक्रीज होगा। तो पॉइंट नंबर 2 पर देखो, पॉइंट नंबर 2 को मैं क्या बोलूंगा, एग्जिट ऑफ कंप्रेसर, ठीक है। तो exit of compressor of working fluid is क्या होने वाला है, यहाँ पास प्रेशर भी इंक्रीज हो जाएगा और टेम्परेचर भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो प्रेशर और टेम्परेचर क्या हो गया, इंक्रीज। That means यहाँ पर हम लिख सकते हैं T2 is greater than T1, T2 is greater than T1 and P2 is greater than P1। यहाँ तक क्लियर हुआ आप लोग को, ठीक है। अब क्या करने वाला हूँ देखो, अब जो आपको हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर या फिर exit of compressor the working fluid is gas, उसको हम कहाँ सेंड कर देंगे, कंबर्सन चैम्बर में। अब देखिए कंबर्सन चैम्बर में क्या होने वाला है, कंबर्सन चैम्बर में क्या होने वाला है, हम क्या करेंगे, एक्सटर्नली फ्यूल को बर्न करके हम कहाँ, यहाँ हीट को सेंड करेंगे। समझ आ रहा है, सिस्टम से बाहर आप एक्सटर्नली हीट बर्न मतलब फ्यूल को बर्न करने वाले हैं, ठीक है। एक्सटर्नली बर्न करेंगे फ्यूल को, वहां से हीट को हम लोग यूज कर लेंगे, ठीक है। और वो हीट क्या होगा, जो फ्लूइड है वहां पर हम लोग उसको हीटअप करेंगे। जो आपका वर्किंग फ्लूइड है जो कंबर्सन चैम्बर में इनलेट हुआ और एक्सटर्नली हीट को हम लोग वहां ऐड करेंगे, उससे क्या होगा, जो आपके पास जो गैसेस है वो क्या होगा, हीटअप हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हीटअप। तब ये प्रोसेस होता है, यहाँ पर प्रोसेस क्या होगा, constant pressure heat addition. Process क्या बोलेंगे, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन। तो समझ आया कंबर्सन चैम्बर में क्या होगा, कंबर्सन चैम्बर में क्या होगा, आपका एक्सटर्नली फ्यूल को बर्न करने के बाद वहां से जो हीट आएगी उसको हम लोग इनलेट देंगे। कहाँ देंगे, आपका जो वर्किंग फ्लूइड है वहां पर हम लोग हीटअप कर देंगे। तो आप जब उसको हीट इनपुट देंगे वर्किंग फ्लूइड पर तो क्या होगा, वो हीटअप हो जाएगा और हीटअप होने के बाद उसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा एट ए कांस्टेंट प्रेशर। यहाँ तक क्लियर हुआ। तो देखो पॉइंट नंबर 3 आ गया, ये हो गया P3 and T3, और T3 is greater than T2, T3 is greater than T2। अब आपके पास जो वर्किंग फ्लूइड या फिर गैसेज जो एग्जिट ऑफ कंबर्सन चैम्बर है, उस समय जो वर्किंग फ्लूइड है उसका एनर्जी क्या होगा, हाई होगा। क्या होगा, एनर्जी बहुत हाई होगा, ठीक है, और टेम्परेचर भी हाई हुआ। अब क्या करने वाले हैं, देखिए बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। क्या करने वाले हैं, जो आपके पास गैस था जिसका टेम्परेचर हाई है और प्रेशर भी हाई है, उसको हम इंजेक्ट करेंगे कहाँ, टरबाइन में। कहाँ इंजेक्ट करेंगे, टरबाइन। और टरबाइन में क्या होगा, ब्लेड होगा। तो किसके थ्रू इंजेक्ट करेंगे, किसके थ्रू इंजेक्ट, वहां पर लगा रहता है आपका नोजल। तो नोजल के थ्रू क्या करेंगे, उसको इंजेक्ट करेंगे। तो इंजेक्ट करने के बाद क्या होगा, वो रोटेट, आपका ब्लेड जो है टरबाइन का ब्लेड क्या होगा, रोटेट होना स्टार्ट होगा और ये शाफ्ट क्या होगा, रोटेट हो जाएगा। शाफ्ट क्या होगा, रोटेट हो जाएगा। इसका मैकेनिज्म मैं बताऊंगा आपको कि आपका प्रेशर एनर्जी कैसे काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होता है। फिर उसके बाद आप ब्लेड को रोटेट करा दिया। अब ब्लेड रोटेट होने के बाद क्या होगा, शाफ्ट रोटेट होगा। तो हमें यहाँ पर मिलेगा शाफ्ट पावर। क्या मिलेगा, शाफ्ट पावर। ये शाफ्ट पावर को ही हम क्या बोलते हैं, हम लोग Mechanical पावर या फिर Mechanical एनर्जी। अब इस Mechanical पावर या Mechanical एनर्जी को किधर सेंड कर दिए, अब देखो, अब यहाँ पर गैस पावर प्लांट में क्या होता है, जो टरबाइन है, टरबाइन में जितना आउटपुट मिला आपको, वहां से हम टरबाइन को किससे, कंप्रेसर को किससे कपलिंग किए, टरबाइन से, ठीक है। एक शाफ्ट के थ्रू क्या कर दिए हम लोग, कंप्रेसर को टरबाइन से कपलिंग कर दिए। Because आप कंप्रेसर को जब कंप्रेसर को वर्क देना पड़ेगा ना, तभी तो आपको कंप्रेस करना पड़ेगा। तो वर्क इसको, तो इसमें पावर कैसे जाएगा, थ्रू टरबाइन से, थ्रू टरबाइन। तो जितना अमाउंट ऑफ आपको वो पावर आउटपुट मिला टरबाइन से, तो कुछ अमाउंट ऑफ यूज कर लेते हैं हम लोग कंप्रेसर जो चलाने के लिए। समझ आ गया, बेसिक फंडा क्लियर हुआ आपको, क्लियर हुआ कि नहीं, ठीक है ना। तो टरबाइन जितना वर्क आउटपुट दिया वहां से हम लोग क्या किए, कंप्रेसर को चला दिए, इसलिए यहाँ पर कंप्लीट किए, ठीक। फिर जितना आउटपुट मिला, that means यहाँ पर मेरे को अगर सपोज WT output मिला, ठीक है, हमने यहाँ पर कितना वर्क दिया, WC, तो आपको जो टोटल नेट वर्क मिला, नेट वर्क क्या मिलेगा यहाँ पर, WT minus WC, WT minus WC, ठीक है, ये टोटल नेटवर्क हो गया। अब ये जो नेटवर्क मिला उसको मैं बोल रहा हूँ Mechanical पावर या फिर Mechanical एनर्जी, Mechanical. अब मैं क्या किया, इसके बाद जनरेटर कनेक्ट कर दिया। अब जनरेटर का काम क्या होगा, जो Mechanical पावर मिला हुआ है वो किस में कन्वर्ट कर देगा, उसको Mechanical एनर्जी को Electrical एनर्जी कौन करेगा, आपका जनरेटर। तो आउटपुट जो मिलेगा इलेक्ट्रिसिटी मिल जाएगा आपको, Electrical एनर्जी, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। तो देखो एग्जिट ऑफ टरबाइन, अब बात करते हैं, हमने जितना एनर्जी था उसको यूज कर दिया, फिर एग्जिट ऑफ टरबाइन भी आपका गैस जो है फ्लो होगा, ठीक है। तो गैस फ्लो होगा तो ये हो जाएगा पॉइंट नंबर 4, तो T4 is less than क्या हो जाएगा T3। जैसे हमने एक्सपांड किया, हमने देखो ये प्रोसेस क्या होता है टरबाइन पर, isentropic expansion, isentropic expansion, ये क्या हो रहा है, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। तो एक्सपांड करने के बाद वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, आपका टेम्परेचर और प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। फिर इसको हम लोग कहाँ सेंड कर देंगे, एटमॉस्फेरिक में। जब एटमॉस्फेरिक में एग्जॉस्ट गैसेस को एटमॉस्फेरिक में छोड़ देते हैं, एटमॉस्फेरिक में क्या कर देते हैं हम लोग, छोड़ देते हैं, तो ये सिस्टम क्या कहलाता है, ओपन टाइप का गैस टरबाइन। अब क्लोज टाइप में क्या करेंगे, इसको हम कनेक्ट कर देंगे एक डिवाइस से, जो डिवाइस का नाम क्या रहता है, हीट एक्सचेंजर, ठीक है, हीट एक्सचेंजर। अब हीट एक्सचेंजर इसलिए बोलते हैं क्योंकि वहां पर हम लोग हीट को रिजेक्ट करने वाले हैं। क्यों आप लोग हम लोग हीट को रिजेक्ट करने वाले हैं, because T4 का टेम्परेचर क्या है, T1 से ज्यादा है, तो डायरेक्ट हम उसको कनेक्ट नहीं कर सकते। तो उस टाइम हम लोग क्या यूज करते हैं, हीट एक्सचेंजर डिवाइस यूज करते हैं। अब देखो, अब मैं एक चीज बताऊंगा आप लोग को, इसका application, important application open type का, ये होता है एयरक्राफ्ट में यूज होता है। किसमें होता है, एयरक्राफ्ट। एयरक्राफ्ट जैसे एरोप्लेन देखोगे, रॉकेट देखोगे, तो वहां हम लोग क्या है, इस टाइप का सिस्टम को यूज करते हैं। और क्लोज्ड वाला क्या है, पावर जनरेटिंग के लिए यूज होता है। क्या होता है, पावर जनरेटिंग के लिए यूज होता है। तो समझ आ गया ये कंसेप्ट क्या है क्या। तो देखिए, अब मैं ब्रेटन साइकिल का थर्मल एफिशिएंसी का डेरिवेशन डिराइव करने वाला हूँ, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करने से पहले हम कुछ एजम्पशंस देख लेते हैं फॉर आइडियल ब्रेटन साइकिल के लिए, ठीक है। आइडियल ओपन ब्रेटन साइकिल के क्या क्या आपका एजम्पशंस हो सकते हैं। जैसे कि सिंपल की बात है, आप लोग जब एक्चुअल लाइफ में देखेंगे, एक्चुअल वर्किंग की कंडीशन में देखेंगे, तो बहुत सारे लॉसेस होते हैं, समझ आ रहा है, बहुत सारे लॉसेस होते हैं। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ एजम्पशंस लेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंग हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो क्या क्या एजम्पशंस हैं ये देख लेते हैं। देखो फर्स्ट एजम्पशंस क्या है, the change of kinetic energy of the working fluid between inlet and outlet of each component is negligible। कहने का मतलब ये हुआ, आपके जो कंपोनेंट्स हैं वहां हम गैस को फ्लो कर रहे हैं, वर्किंग फ्लूइड को फ्लो कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में क्या होगा, कुछ अमाउंट ऑफ काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, चेंजेस हो जाते हैं, उसको हम लोग क्या किया यहाँ पास, निग्लिजिबल। तो फर्स्ट पॉइंट ये हुआ, फर्स्ट पॉइंट क्या हुआ आपका, negligible. Second point, compression and expansion are reversible and adiabatic, that means 100% क्या करेंगे उसको हम लोग इंसुलेट कर देंगे। क्या कर लेंगे हम लोग, इंसुलेट कर देंगे, जिससे आपका हीट लॉस ना हो या फिर हाँ हीट लॉस ना हो, जिससे आइसेंट्रोपिक प्रोसेस में इफेक्ट ना हो, नहीं तो इरिवर्सिबिलिटी क्रिएट हो जाती है। तो सेकंड आप लोगों को समझ आ गया कि कंप्रेशन एंड एक्सपांशन प्रोसेस क्या है, 100% आइसेंट्रोपिक होना चाहिए। थर्ड, अब देखिए there are no pressure losses. देखो अब क्या होता है, जैसे कि आपके जो है कंपोनेंट्स पाइप के थ्रू कनेक्ट होते हैं, जब फ्लूइड फ्लो होता है तो वहां पर फ्रिक्शन लॉसेस होता है, फ्रिक्शन लॉसेस के कारण क्या होगा, प्रेशर ड्रॉप हो जाता है, तो हम उस चीज को नेग्लिजिबल करके चलेंगे। Clear that? Okay, next देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये है, heat transfer in the heat exchanger assume to be perfect. कहने का मतलब जब हम हीट एक्सचेंजर यूज करते हैं वहां पर हीट ट्रांसफर क्या होगा, 100% होना चाहिए, ठीक है, इसलिए परफेक्ट लिखा हुआ है यहाँ पर। Clear that? Next assumption देखिए, the mass flow of gases throughout the cycle is constant. मतलब आपका जितना अमाउंट ऑफ मास रहेगा वो पूरा सर्कुलेट, वो मास आपका गैस ए साइकिल में सर्कुलेट होगा throughout the cycle. Clear? Next देखिए, the working fluid has the same composition throughout the cycle, same composition, okay, and is perfect gas with the constant specific heat. तो परफेक्ट गैस, आइडियल केस में क्या होगा, परफेक्ट गैस होना चाहिए। तो परफेक्ट गैस किसको बोलते हैं, जो आइडियल गैसेस जो इक्वेशंस होते हैं उसको फॉलो करना चाहिए। ये आपके बेसिक एजम्पशंस है, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से क्या, air standard efficiency, air standard Brayton cycle, ठीक है। हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ पर, air standard Brayton cycle, Brayton cycle, इसको और क्या बोलते हैं, जूल साइकिल भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम क्या बोलेंगे और, जूल साइकिल। क्वेश्चन आता है भाई, है ना, गैस पावर प्लांट में कौन सा साइकिल यूज होता है, तो हम क्या बोलेंगे वहां, ब्रेटन साइकिल और जूल साइकिल यूज होता है। इसको बोलते हैं constant pressure heat addition cycle भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, constant pressure heat addition, constant pressure heat addition cycle बोलते हैं। क्लियर है? तो क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट मिला आपका, आइडियल साइकिल जो है गैस पावर प्लांट में क्या होने वाला है, ब्रेटन साइकिल होने वाला है। क्या होता है आपका, ब्रेटन साइकिल, ठीक है। तो देखिए यहां तक क्लियर हुआ। इसको हम और क्या बोल सकते हैं, constant pressure heat addition cycles, constant pressure heat addition cycle. अब बताइए यहाँ पर क्या क्या प्रोसेस होते हैं। देखो ओपन टाइप की बात करेंगे, ठीक है, ओपन या फिर क्लोज। आइडियल केस में देखो हम क्या कर रहे हैं, एयर स्टैंडर्ड ब्रेटन साइकिल। तो एयर स्टैंडर्ड ब्रेटन साइकिल में हम एज्यूम करते हैं कि मास फ्लो रेट क्या होगा, MA क्या लेंगे, 1 kg of mass flow, ठीक है, 1 kg of mass flow, ठीक है, फ्लो रेट यहाँ तक क्लियर है। हम मास फ्लो रेट क्या ले रहे हैं, 1 kg, 1 kg पर सेकंड लिख सकते हो, मास फ्लो रेट लिख लो यहाँ पर, मास फ्लो रेट, ओके, पहला कंडीशन, ठीक। यहाँ पर प्रोसेस क्या क्या होने वाला है, यहाँ पर होगा two reversible iso, अच्छा टू रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस लिखिए, ठीक है, two reversible adiabatic process, two reversible adiabatic process, two reversible adiabatic process and two reversible isobaric process लिख सकते हैं, ठीक है, आइसोबारिक प्रोसेस। यहाँ पर कंडीशन देखना, आप सर बोल दिए कि टू रिवर्सिबल आइसोबारिक होगा, सर यहाँ पर तो थ्री प्रोसेस हो रहा है। देखो ओपन केस में क्या होगा, ओपन सिस्टम के केस में क्या होता है, यहाँ पर वन साइकिल हो जाता है, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन हो जाएगा, constant pressure heat addition, constant pressure heat addition, clear, constant pressure heat addition, okay. But अगर क्लोज साइकिल की बात करूंगा मैं, क्लोज साइकिल की बात करूंगा तो यहाँ पर टू प्रोसेस होंगे, ठीक है, यहाँ पर टू प्रोसेस होंगे। क्या होगा, एक हो सकता है आपका, एक होगा constant pressure heat addition and दूसरा हो जाएगा heat rejection, heat constant pressure heat rejection, ठीक है। तो यहाँ पर समझिएगा क्या बोलना चाह रहा हूं मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि आपका टू रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस होगा और टू रिवर्सिबल आइसोबारिक प्रोसेस कब होगा, वो साइकिल को हम क्लोज कर देंगे तब होगा, क्लियर। ओपन में क्या होता है, थ्री प्रोसेस होता है और लास्ट जो होता है इनलेट और एग्जिट क्या होता है, सेम हो जाता है, कहाँ हो जाता है आपका, एटमॉस्फेरिक प्रेशर में, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पर PV and TS diagram समझते हैं क्या क्या प्रोसेस होने वाला है, ठीक है। तो देखिए वेरी इंपॉर्टेंट, हमेशा आप लोग के लिए क्या होता है, PV and TS diagram बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्लियर that. तो मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रहा हूँ PV and TS diagram, PV and TS diagram, उसके लिए आप लोगों को क्या पता होना चाहिए, प्रोसेस पता है। तो पहले हम प्रोसेस देख लेते हैं, ठीक है। Process 1 to 2, process 1 to 2, ठीक है। अब देखिए प्रोसेस 1 to 2 क्या होगा, यहाँ पर हम डायग्राम में देखते हैं पहले। देखो जैसे आप लोग को बताया मैं, प्रोसेस 1 to 2 क्या है, प्रोसेस 1 to 2 क्या हो रहा है आपका, प्रोसेस 1 to 2 ये हो रहा है कि आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, क्या हो रहा है आपका, isentropic compression in a compressor, okay. तो प्रोसेस 1 to 2 क्या हो गया आपका, आइसेंट्रोपिक ट्रॉपिक कंप्रेशन इन कंप्रेसर, ठीक है, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन इन कंप्रेसर। अब इस कंडीशन में मैंने आप लोग को बताया था जो वर्किंग फ्लूइड आपने गैसेस एज्यूम किया था उसका क्या हो जाएगा, कंप्रेस करने के बाद उसका प्रेशर और टेम्परेचर क्या हो जाएगा आपका, प्रेशर और टेम्परेचर यहाँ पर इंक्रीज हो गया और वॉल्यूम क्या हो गया वापस डिक्रीज हो गया, वॉल्यूम क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, ठीक है। तो फिर then next process क्या है, प्रोसेस, यहां तक क्लियर हो गया। तो नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं, process 2 to 3, 2 to 3 process diagram में देखिए 2 to 3 क्या है, कंबर्सन चैम्बर है। अब कंबर्सन चैम्बर में हमने क्या किया, वहां पर कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन किया, और हीट एडिशन क्या है, एक्सटर्नली फ्यूल को बर्न करने हम लोग वहां पर हीट करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, constant pressure heat addition, heat addition in combustion chamber, in combustion chamber. तो इस कंडीशन में क्या क्या होगा आपका, प्रेशर कांस्टेंट हो जाएगा, टेम्परेचर क्या होगा आपका, इंक्रीज्ड हो जाएगा, टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज्ड हो जाएगा, ठीक है। और वॉल्यूम का केस क्या है, स्लाइटली क्या होगा, इंक्रीज होगा यहाँ पर। क्लियर कंडीशन में देखते हैं कैसे होता है, ठीक। नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं, प्रोसेस 3 to 4। अब 3 to 4 क्या है आपके पास, गैस टरबाइन है। क्या है आपके पास, गैस टरबाइन। और टरबाइन क्या होगा, isentropic expansion in a gas turbine. 3 to 4 process क्या मिला आपको, आइसेंट्रोपिक Expansion in gas turbine. अब आप यहाँ पर क्या किए, गैस टरबाइन पर एक्सपांड किए, उस कंडीशन में वॉल्यूम क्या हो गया था आपका, इंक्रीज हो गया था, टेम्परेचर और प्रेशर क्या हो जाएगा आपका, डिक्रीज हो जाएगा। इतना ही आपको देखना है, इतना समझ गया ना। इसके थ्रू क्या बन जाएगा आपका, ये ओपन सिस्टम के केस में। अगर क्लोज सिस्टम में अगर कंसीडर कर लूंगा तो फिर इस केस में क्या हो जाएगा, प्रोसेस 4 to 1 ये हीट एक्सचेंजर हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर, constant pressure heat rejection, constant pressure heat rejection हो जाएगा। क्या हो जाएगा, constant pressure heat rejection. That means ये किस केस के लिए होगा, only for close cycle, only for close cycle, ठीक है। यहाँ पर प्रेशर क्या हुआ आपका, कांस्टेंट हुआ, रिजेक्शन हुआ तो टेम्परेचर क्या करेंगे यहाँ पर, डिक्रीज कर देंगे, ठीक। क्लियर है यहाँ तक। ये प्रोसेस को आप PV and TH diagram में हम देखेंगे क्या होगा, ठीक है। तो PV and TH diagram देखिए, प्रोसेस 1 to 2 क्या था आपका, प्रोसेस 1 to 2 क्या था आपका, प्रोसेस 1 to 2 ये था कांस्टेंट आइसेंट्रोपिक कंप्रेसर, ठीक है। तो मैं पॉइंट नंबर 1 ले लेता हूँ यहाँ पर। अच्छा, यहाँ पर 2 प्रेशर लाइन मिला आपको, constant pressure heat addition and constant volume heat addition, constant pressure heat addition and constant pressure heat rejection. तो 2 यहाँ पर प्रेशर लाइन आने वाला है, हमको समझ आ गया यहाँ पर 2 प्रेशर लाइन आने वाला है। तो मैं यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ 2 प्रेशर लाइन। ये मैं हाई प्रेशर डाल दिया और ये दूसरा क्या कर देते हैं अपन, लो प्रेशर, ठीक है। ये हो गया आपका प्रेशर लाइन। ठीक, कौन सा डायग्राम है आपका, पीवी डायग्राम। कौन सा डायग्राम है, पीवी डायग्राम। तो प्रोसेस 1 to 2 isentropic compressor. तो हम पॉइंट नंबर 1 अगर इसको मैं कंसीडर करता हूं तो 1 to 2 क्या हो जाएगा आपका, कंप्रेशन। तो आप पीवी डायग्राम में जब देखेंगे, आइसेंट्रोपिक लाइन ड्रॉ करेंगे तो आपको कुछ इस टाइप का मिलेगा, कंप्रेस्ड होगा, ठीक है। वॉल्यूम भी डिक्रीज हुआ, हुआ कि नहीं, यहाँ से 1 to 2 गए तो वॉल्यूम क्या हुआ, डिक्रीज हुआ। इधर क्या होगा, वॉल्यूम डिक्रीज, इधर क्या होगा, वॉल्यूम इंक्रीज होगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पर समझ आ गया कि 1 to 2 हो गया आपका आइसेंट्रोपिक कंप्रेसर, तो यहाँ पर प्रेशर भी इंक्रीज हो गया एंड टेम्परेचर भी इंक्रीज हुआ। यहाँ तक क्लियर हुआ। तो यहाँ पर हमने क्या किया, कंप्रेशन वर्क दिए और आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन हुआ, ठीक है। Next 2 to 3 constant pressure heat addition. जब कांस्टेंट प्रेशर है, यहाँ मैं हीट ऐड करूंगा तो इस केस में क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा और स्मॉल अमाउंट में वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा। तो that is point number 3।
That is point number 3। अब आगे आपका पावर स्ट्रोक, उसको बोलते हैं हम लोग 3 to 4 expansion process, ठीक है। एक्सपांशन प्रोसेस 3 to 4 क्या हो जाएगा, एक्सपांशन प्रोसेस, ठीक। ये भी क्या प्रोसेस है, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन, ठीक। इसको हम ये भी लिख सकते हैं क्या, PV raised to power gamma is equal to constant, PV raised to power gamma is equal to constant। तो यहाँ पर एक्सपांशन वर्क मिलने वाला है, तो आपको क्या मिलेगा, एक्सपांशन वर्क या फिर टरबाइन वर्क, एक्सपांशन वर्क या फिर आपको टरबाइन वर्क यहाँ पर मिलेगा। अब देखो ओपन सिस्टम रहेगा तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, एटमॉस्फेरिक, ये क्या हो जाएगा, एटमॉस्फेरिक हो जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, डॉटेड लाइन क्या रिप्रेजेंट करेगा आपका, एटमॉस्फेरिक। बट क्लोज साइकिल में क्या हो जाएगा, this one, close cycle में क्या हो जाएगा, 4 to 1 constant pressure heat rejection, यहाँ पर हीट रिजेक्शन हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो आपको पीवी डायग्राम समझ आ गया। इस केस में आप देखिए यहाँ पर हमको क्या क्या मिलने वाला है, एक मिलेगा P2 is equal to P3, P2 is equal to P3 and P1 is equal to P4, P1 is equal to P4। Clear? और क्या मिलेगा आपका यहाँ पर जो मैक्सिमम टेम्परेचर या मैक्सिमम प्रेशर की बात करें, अच्छा TH diagram भी बना लेते हैं फिर आप लोग को समझ आएगा। देखिए TH diagram कैसे बनने वाला है, सिमिलर प्रोसेस को अप्लाई कीजिए और TH diagram बनाइए। ये आपका TH plot, ठीक है। प्रोसेस 1 to 2, आप प्रोसेस 1 to 2 जाएंगे तो आइसेंट्रोपिक लाइन ड्रॉ करना है। क्या करना है, तो isentropic line for TS plot क्या होगा, वर्टिकल की हॉरिजॉन्टल, क्या आएगा भाई, यहाँ पर वर्टिकल आएगा because entropy क्या है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। तो हम यहाँ पर वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं कंप्रेस करूंगा तो ये 1 to 2 मैंने कंप्रेस किया, ये कंप्रेशन हो गया। Okay, that is the point number 1, that is the point number 2, ये हो गया आपका कंप्रेशन। क्लियर? सेकंड क्या है आपका 2 to 3, जब हम 2 to 3 देखते हैं तो इस केस में क्या हो रहा है, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन। यहाँ पर P is equal to C है, यहाँ पर भी क्या है आपका P is equal to C, constant pressure heat addition. तो TH diagram पर कांस्टेंट प्रेशर लाइन कैसे ड्रॉ होता है, आपको कर्व मिलता है। क्या मिलेगा, कर्व। तो ये हो गया आपका कर्व, समझ आ रहा है, ये क्या हो गया आपका कर्व, ये P is equal to C हो गया। यहाँ मैंने हीट दिया Q1, तो पॉइंट नंबर 3 पर पहुंच गए अपन, पॉइंट नंबर 3 पर पहुंच गए। अगेन 3 to 4, 3 to 4 की जब बात किया जाता है तो आपका isentropic expansion, that means turbine, gas turbine पर क्या होता है, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। तो आइसेंट्रोपिक लाइन ड्रॉ कीजिए वहां पर। तो सर यहाँ पर आइसेंट्रोपिक लाइन कैसे ड्रॉ होगा, TH diagram vertically क्या होगा, वर्टिकली। तो मैं यहाँ पर एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, Clear आ गया, समझ आ रहा है आप लोग को? ये वर्टिकल लाइन ड्रॉ किए तो that is a point number 4, that is a point number 4। Clear यहाँ तक? ठीक है। अब 4 to 1 जब आप ओपन सिस्टम की बात करेंगे तो वहां पर क्या आता है, एटमॉस्फेरिक, तो हम उसको डॉटेड लाइन से ड्रॉ कर देते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका डॉटेड लाइन। क्लोज सिस्टम हो जाएगा, क्या करें, इसी को मैं कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन कर दूंगा, constant pressure heat rejection, constant pressure heat rejection, heat rejection. Okay, तो क्लियर हुआ कि आपका टीएच डायग्राम कैसे बना। ठीक है, यहाँ पर हमने क्या किया, हमने यहाँ पर कंप्रेशन वर्क दिया at a isentropic compression. Okay, then 2 to 3 क्या हुआ, constant pressure heat addition, 3 to 4 isentropic expansion, इसको टरबाइन वर्क भी बोलेंगे, एंट्रोपी यहाँ पर कॉमन हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्या होगा आपका, 4 to 1 constant pressure heat rejection, क्या होगा, कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन। तो मेरे ख्याल से आप लोग को PV and TH diagram समझ आ गया। अब देखिए इस PV and TH diagram में आपको इस साइकिल में मैक्सिमम प्रेशर और मैक्सिमम टेम्परेचर की बात करते हैं तो आपको पॉइंट नंबर क्या मिलने वाला है, that is the point number. देखो होल साइकिल में मैक्सिमम टेम्परेचर किस पॉइंट पर मिलने वाला है, पॉइंट नंबर 3। तो टी मैक्स क्या मिलेगा, पॉइंट नंबर 3 पर मिलेगा। और मिनिमम की बात करूं तो पॉइंट नंबर 1, तो यहाँ पर टी मीन हो जाएगा। ठीक है, और क्या निकाल सकते हैं, मैक्सिमम प्रेशर की बात करें तो मैक्सिमम प्रेशर क्या हो जाएगा, this one, point number 2 and 3, मतलब मैं इस पॉइंट को 3 ले लेता हूं, यहाँ पर पी मैक्स ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं अपन, पी मैक्स। और पी मीन क्या हो जाएगा, this one, P mean. Clear हो गया, पी मीन हो गया एंड पी मैक्स। यहाँ पर एक टर्म्स आएगा आरपी। आरपी अब हमें पता है आरपी क्या होता है, maximum, it is a ratio of maximum pressure to the minimum pressure. तो maximum pressure upon minimum pressure, okay, maximum upon minimum. तो मैक्सिमम प्रेशर क्या है, पॉइंट नंबर 2 की बात करूं तो 2 बाई P1 या फिर P3 upon P4, P3 upon P4, तो ये हो जाएगा आपका आरपी। चलो देखते हैं अब नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पास, नेक्स्ट यहाँ देखने वाले हैं, क्या देखने वाले हैं अपन नेक्स्ट, ठीक है, आगे देखते हैं energy analysis for Brayton cycle. ठीक, यहां तक हो गया, आप लोग को समझ आ गया। देखते हैं एनर्जी analysis of Brayton cycle. ठीक है, अब एनर्जी एनालिसिस करने वाले हैं। ओके, तो आप देखिए हमने PV and TS diagram देख लिए, अब क्या करने वाले हैं, एनर्जी एनालिसिस करने वाले। तो यहाँ पर जो आपके पास कंपोनेंट्स है गैस पावर प्लांट पर, ये सभी क्या है, स्टडी फ्लो है। क्या है, ओपन सिस्टम वर्क करता है, स्टडी फ्लो। तो अब वहां पर हम लोग अप्लाई करेंगे स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन। क्या अप्लाई करेंगे, applying steady flow energy equation. तो प्रोसेस फर्स्ट देखते हैं, प्रोसेस 1 to 2। 1 to 2 में क्या है आपका कंप्रेसर है। क्या है, कंप्रेसर। Okay, compressor. तो देखिए कंप्रेसर बना लेते हैं यहाँ पर हम लोग। तो कंप्रेसर बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये कुछ इस टाइप का था, ये हो गया था पॉइंट नंबर 1, ये हो गया था आपका पॉइंट नंबर 2, ये होता कंप्रेसर। यहाँ पर हमने क्या दिया, कंप्रेशन में WC, compressed work. Clear that? तो now applying the steady flow energy equation at point number 1 and 2। तो स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन क्या होता है आपका, आपका स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन अगर देखा जाए तो क्या मिलेगा आपको, ये हो जाएगा आपका Q 1 to 2 plus M into H1 plus C1 का square upon 2 plus GZ1 is equal to क्या होता है, W 1 to 2 plus M H2 plus C2 का square upon 2 plus GZ2। ये बेसिक क्या है, steady flow energy equation for process 1 to 2 है, प्रोसेस 1 to 2। But हमने एजम्पशंस क्या लिया था, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी को क्या कर दिए थे हम लोग, जीरो कर दिए थे। ठीक है, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी क्या हो गया था आपका, जीरो हो गया। तो रिमेनिंग इक्वेशंस क्या कहलाएंगे आपका, स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन हो जाएगा M H1 is equal to M H2 plus W 1 to 2, W 1 to 2। Okay, clear. अब मेरे को बताइए, अब इस स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन को इस कंप्रेशन पर हमें फॉलो करना है। ठीक है, तो कंप्रेशन पर क्या हो रहा है आपका, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस हो रहा है। तो आइसेंट्रोपिक प्रोसेस के लिए क्या हो जाएगा, Q की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। Q की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको जो W 1 to 2 जो मिलेगा वो क्या हो जाएगा, M H1 minus H2।
M H1 minus H2। But condition में क्या हुआ, 1 से हम लोग इनलेट किए, यहाँ का pressure P1 and temperature T1, P2 and T2, हम कंप्रेस किए तो उसका टेम्परेचर बढ़ गया, मतलब उसका एनर्जी बढ़ गई। That means हम यहाँ पर बोल सकते हैं H2 is greater than H1, H2 is greater than H1। तो देखिए मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, minus M H2 minus H1, H2 minus H1। अब माइनस साइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, माइनस साइन ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि work on the system, work by the system क्या होता है पॉजिटिव, लेकिन वर्क ऑन the system मतलब हमें वर्क सिस्टम को चलाने के लिए वर्क करना पड़ेगा, तो ये निगेटिव, तो इसीलिए हम इसको लिख सकते हैं compression work is equal to M H2 minus H1। H is equal to क्या आता है CPDT, ठीक है। Del H is equal to क्या होता है, del H is equal to होता है CP M CPDT या फिर CPDT। तो हम इसको यहाँ क्या लिख सकते हैं नेक्स्ट, M CP, CP क्या है स्पेसिफिक हीट्स, ठीक है, constant pressure specific heats है, ठीक है, specific heats for constant pressure and क्या हो जाएगा T2 minus T1, T2 minus T1, okay. तो आपको WC क्या मिला यहाँ पर, this one, WC is equal to M CP T2 minus T1, equation number 1, equation number 1। यहाँ तक क्लियर हुआ, प्रोसेस 1 to 2 clear हुआ। नेक्स्ट देखते हैं process 2 to 3, process 2 to 3 क्या है आपके पास यहाँ पर कंबर्सन चैम्बर। तो यहाँ पर हमने क्या किया था, constant pressure heat addition, constant pressure heat addition, ठीक है, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन किए थे। तो यहाँ पर Q added, तो यहाँ पर अप्लाई कीजिए आप, क्या मिला आपको कंबर्सन चैम्बर। क्या था हमारे पास कंबर्सन चैम्बर, हमने क्या दिया यहाँ से Q added किए और ये क्या हुआ इनलेट, ये हो गया आउटलेट, ठीक है। इनलेट कंडीशन पॉइंट नंबर 2 की बात करते हैं, आउटलेट कंडीशन पॉइंट नंबर 3 की बात करते हैं, क्लियर। इस पॉइंट पर pressure P2 at temperature T2 and इस पॉइंट पर प्रेशर P3 and temperature T3, ठीक है। और यहाँ पर क्या है आपका P is equal to constant. तो now applying the steady flow energy equation at point 2 and 3, तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, तो Q 2 to 3 plus M T2 is equal, sorry M H2 होगा ना, M M H2 is equal to M H3 plus W1 2 to 3। ठीक है, अब मेरे को बताइए ओपन सिस्टम के केस में pressure is equal to constant है तो वर्क डन क्या होगा, जीरो होगा, because VDP होता है। यहाँ पर क्या होगा, VDP। ठीक है, ओपन सिस्टम के लिए क्या होता है, VDP। Work done क्या होता है भाई ओपन सिस्टम के लिए, VDP minus VDP। Clear, तो ये क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो Q 2 to 3 is equal to M H3 minus H2, H3 minus H2 हो जाएगा। अब यहाँ पर हम टेम्परेचर के फॉर्म में लिखेंगे तो M CP T3 minus T2, T3 minus, यहाँ पर T3 minus T2 हो जाएगा। Clear, T3 minus T2, where T3 is greater than T2, where T3 is greater than T2। तो हम इसको लिख सकते हैं Q added. क्या लिख सकते हैं, Q added. Positive आया आपका तो ये हो जाएगा आपका Q added. यहां तक क्लियर हुआ। नेक्स्ट देखते हैं प्रोसेस 3 to 4, process 3 to 4। यहां पर क्या है, गैस टरबाइन है। क्या है आपका, गैस टरबाइन। तो गैस टरबाइन के केस में देखिए क्या होने वाला है। ठीक है, ये आपका टरबाइन है, यहां से इनलेट हुआ, यहां से एग्जिट हुआ, that is point number 3, that is point number 4। ये टरबाइन हुआ, यहां से हमको टरबाइन वर्क प्रोवाइड हुआ। प्रोसेस क्या था, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। तो now applying the steady flow energy equation, तो अप्लाई कीजिए 3 to 4 में। अप्लाई करेंगे तो क्या होगा भाई बताइए, Q 3 to 4 plus M S3 is equal to W 3 to 4 plus M H4 plus M H4। ठीक है, हीट ट्रांसफर क्या होगा यहाँ पास, हीट ट्रांसफर हो जाएगा आपका जीरो होगा, because heat transfer zero इसलिए होगा क्योंकि आइसेंट्रोपिक प्रोसेस है, क्योंकि क्या है आपका आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। तो यहाँ पर W 3 to 4 की बात करूंगा तो क्या मिलने वाला है, M S3 minus H4। क्या मिलेगा, S3 minus H4। और क्या लिख सकते हैं हम इसको, हम इसको लिख सकते हैं M CP T3 minus T4, M CP T3 minus T4। ठीक है, तो W 3 to 4। अब मेरे को ये बताइए, होल साइकिल में अगर 3 to 4 process देखेंगे तो हमको किसकी एनर्जी ज्यादा मिलेगी, पॉइंट नंबर 3। तो T3 is greater than T4। अब मैं क्या लिख सकता हूं, देखिए T3 is greater than T4, that means W T is equal to M C P T3 minus 4। ये आपका नेट वर्क मिला, नेट वर्क बोला या फिर टरबाइन वर्क आपको ये मिलेगा क्या, M C P T3 minus T4। Clear that. Next, जब हम क्लोज सिस्टम की बात करेंगे तो वहां पर हीट एक्सचेंजर यूज होता है, ठीक है। क्या यूज होता है, हीट एक्सचेंजर। तो डायरेक्ट मैं वहां पर लिखना चाहूंगा, वहां पर अप्लाई नहीं करते हैं। Process 4 to 1 constant pressure heat rejection, constant pressure heat rejection, ठीक है। तो यहाँ पर constant pressure heat rejection direct मैं लिखना चाहूंगा M C P T4 minus T1, T4 minus T1। Clear यहाँ तक? ओके, आगे चलते हैं। आगे देखिए, अब हमें निकालना है यहाँ पर थर्मल इफिशियंसी। क्या निकालना है, ब्रेटन साइकिल की thermal efficiency, air standard cycle, air standard cycle for Brayton cycle की थर्मल इफिशियंसी निकालना है। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर thermal efficiency of air standard Brayton cycle, ठीक है, ब्रेटन साइकिल। तो what is the thermal efficiency, what is thermal efficiency? तो आप कहेंगे sir thermal efficiency is equal to होता है बेसिक फॉर्मूला, ठीक है। तो thermal efficiency is equal to हम लिखेंगे W net upon heat supply, okay, W net upon heat supply, W net upon heat supply, W net upon heat supply, या फिर आप लिख सकते हैं, या फिर क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पर लिख सकते हैं 1 minus Q rejected upon Q added. कैसे आया था, क्योंकि ये साइक्लिक प्रोसेस है, तो total work done, total W net is equal to total heat transfer, total heat transfer, ठीक है। और डब्ल्यू नेट क्या होता है आपका, W T minus WC, और टोटल नेट क्या हो जाएगा, Q added minus Q rejected, Q added minus Q rejected, okay. तो ये हो जाएगा आपका W net is equal to Q net. Clear that? तो यहां से आप पुटअप करेंगे तो आपका डायरेक्ट वैल्यू ये आ जाएगा, ठीक है। तो थर्मल एफिशिएंसी के फॉर्मूला क्या हो जाएगा यहाँ पर से, thermal efficiency for Brayton cycle, okay, 1 minus, अब Q rejected क्या मिला आपको, Q rejected यहाँ पर मिला M C P T4 minus T1, या फिर M अच्छा Q added क्या है, T3 minus T1, T3 minus T1, okay. अच्छा T3 minus T2 हो गया यहाँ पर, T3 minus T2, ये हो जाएगा आपका कैंसल आउट। तो आपको फाइनली जो मिलने वाला है thermal efficiency for Brayton cycle is equal to 1 minus T4 minus T1 upon T3 minus T2, T3 minus T2, clear, T3 minus T2, okay. आप ऐसे भी इस पॉइंट पर अब देखिए सभी पॉइंट का टेम्परेचर अगर आपको नोन है तो आप थर्मल एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। आप क्या निकाल सकते हैं, थर्मल एफिशिएंसी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर थर्मल एफिशिएंसी का एक ये फॉर्मूला हो जाएगा और इसको प्रेशर रेशियो के फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे देखिए, ठीक है। तो प्रोसेस हम इनिशिएट से आएंगे या फिर अब देखो ये, चलो ठीक है, प्रोसेस 1 to 2, 1 to 2 क्या है आपका, आइसेंट्रोपिक कंप्रेसर। और आइसेंट्रोपिक प्रोसेस के लिए स्टैंडर्ड फार्मूला मैंने आप लोग को बताया है, क्या बताया sir, T2 is equal to T1 is equal to P2 upon P1 raised to power gamma minus 1 upon gamma is equal to V1 upon V2 की पावर गामा माइनस 1, ये मैंने आप लोग को बताया, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, T4, T3 and T2 को T1 के फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, या फिर ऐसे ही लिख सकते हैं। आप बताइए मेरे को P2 by P1 क्या है, P2 upon P1 हमें पता है ये होता है प्रेशर रेशियो RP, ये क्या होता है, प्रेशर रेशियो RP। तो T2 upon T1 is equal to RP raised power gamma minus 1 upon gamma, that is equation number 1, that is equation number 1, ठीक है, that is equation number 1। और इसको इक्वेशन नंबर हम दे देते हैं A, हम दे देते हैं उसको A, ठीक है। अब प्रोसेस 3 to 4 क्या होता है ये बताओ मेरे को। Process 3 to 4 isentropic expansion process होता है, क्या होता है आपका, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। तो आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन के केस में स्टैंडर्ड फॉर्मूला क्या होगा आपके पास, स्टैंडर्ड फॉर्मूला सेम क्या लिख सकते हैं आप पास, T3 upon T4 is equal to P3 upon P4 raised to power gamma minus 1 upon gamma is equal to V4 upon V3 की power gamma minus 1, power gamma minus 1। देखिए अब P3 upon P4 क्या है, again P3 upon P4 again क्या हो जाता है आपका, प्रेशर रेशियो RP, क्या हो जाएगा, प्रेशर रेशियो RP। तो now T3 upon T4 is equal to RP raised power gamma minus 1 upon gamma.
Gamma minus 1 upon gamma, and that is up equation number 2। तो from equation number 1 and equation number 2 right hand side equal है आपका। देखिए RP की power gamma minus 1 upon gamma, यहाँ पर भी क्या है RP की power gamma minus 1 upon gamma. तो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा आपका, इक्वल हो जाएगा। तो from equation number 1 and 2 हम लिख सकते हैं यहाँ पास T2 upon T1 is equal to T3 upon T4। ठीक है, T2 upon T1 is equal to T3 upon T4। अब इसको रीअरेंज करना चाहूंगा तो हम ये कर सकते हैं क्या, इसको इधर ट्रांसफर कर सकते हैं, इसको यहाँ ट्रांसफर। तो हम इसको फाइनली लिखना चाहेंगे T4 upon T1 is equal to T3 upon T2। Okay, इसको हम नेम कर देते हैं इक्वेशन नंबर बी। क्या दे दिया मैं, इक्वेशन नंबर बी। ठीक है, अभी तक आप लोग को ये समझ आया कि ब्रेटन साइकिल की एफिशिएंसी टेम्परेचर के फॉर्म में ये हुआ। फिर हमने प्रोसेस लगाने के बाद क्या लिए, T4 upon T1 is equal to T3 upon T2 consider किया। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ से T1 को कॉमन निकाल लेते हैं और यहाँ से आप निकाल लीजिए T2 को कॉमन। तो क्या होने वाला है, देखिए Brayton cycle, air standard Brayton cycle की एफिशिएंसी 1 माइनस, हम क्या निकालने वाले थे वहां से T1 common निकाले तो T4 upon T1 minus 1 आ गया। नीचे से हम T2 common निकाल लिए तो T3 upon T2 minus 1 आ गया। क्लियर, कुछ नहीं किए हैं हम इस इक्वेशन से, यहाँ से T1 common निकाल लिए, यहाँ से T2 common निकाल लिए। Clear that. अब बताओ मेरे को, जब T4 by T1 है तो T4 by T1 को हम लिख सकते हैं T3 by T2 और T3 by T2 को लिख सकते हैं T4 by T1। तो T4 by T1 को हम क्या लिखने वाले हैं, T1 हम लिख सकते हैं T3 upon T2 minus 1। Okay, यहाँ पर पहले से क्या है आपके पास T3 upon T2 minus 1। देखिए T4 upon T1 is equal to T3 upon T2। Clear, ये हुआ। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये वाला पोर्शन कैंसिल आउट हो गया। ओके, ये पोर्शन कैंसिल आउट हुआ तो आपको यहाँ पर मिला ब्रेटन साइकिल की efficiency is equal to 1 minus T1 upon T2, T1 upon T2। और क्या लिख सकता हूँ इसको मैं, 1 minus 1 upon 1 minus 1 upon T2 by T1। तो from Number 1, from equation number 1 क्या लिख सकते हैं, T2 by T1 is equal to RP raised to power gamma minus 1 upon gamma, ठीक है, RP raised to power gamma minus 1 upon gamma. तो ब्रेटन साइकिल की एफिशिएंसी क्या मिलने वाली है यहाँ पर आपको मिलेगी 1 minus 1 upon RP raised power gamma minus 1 upon gamma, gamma minus 1 upon gamma. ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, ठीक है, ये क्या आपका स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, ब्रेटन साइकिल एफिशिएंसी का स्टैंडर्ड फॉर्मूला क्या है ये। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि ब्रेटन साइकिल की एफिशिएंसी किस किस पॉइंट पर इफेक्ट कर रही है। तो ब्रेटन साइकिल की एफिशिएंसी देखिए is a function of, बोल सकता हूँ आरपी प्रेशर रेशियो और ये क्या है हीट कैपेसिटी रेशियो, ठीक है, हीट कैपेसिटी रेशियो बोल सकता हूँ इसको। तो ये आपका ब्रेटन साइकिल की एफिशिएंसी यहाँ पर इफेक्ट करेगी। जैसे जैसे आरपी की वैल्यू आप इंक्रीज कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, आरपी की वैल्यू बढ़ा रहे हैं, प्रेशर रेशियो आपका बढ़ते जाएगा, तो thermal efficiency, Brayton cycle thermal efficiency क्या होगी, जब ये टर्म्स बढ़ जाएगा, ठीक है, ये वाला पोर्शन बढ़ जाएगा तो ये वाला टर्म्स क्या हो जाएगा, डिक्रीज होगा और थर्मल एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो आरपी बढ़ाने से क्या हो रहा है, थर्मल एफिशिएंसी जो है, या फिर इसको मैं बोल सकता हूँ एयर स्टैंडर्ड ब्रेटन साइकिल की एफिशिएंसी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। क्लियर है? तो समझ आया कैसे मैंने एयर स्टैंडर्ड साइकिल की एफिशिएंसी डिराइव की है, क्या की है, स्टार्टिंग से एक बार और चेक कर लेते हैं। देखें अब हमने क्या किया, यहाँ पर ब्रेटन साइकिल की efficiency thermal efficiency W net upon heat supply, ठीक है, W net upon heat supply ये किया था। और डब्ल्यू नेट और क्या लिख सकते हैं, 1 minus Q rejected upon Q added. तो what is the Q rejected, तो क्यू रिजेक्टेड क्या लिखे मैंने यहाँ पर पहले बता चुका हूँ। क्यू रिजेक्टेड क्या है, MCP T4 minus T1, ठीक है, तो T4 minus T1 similar to Q added ये हो जाएगा। ये कैंसिल आउट होने के बाद क्या किया अपन, कैंसिल आउट होने के बाद ये इक्वेशन मिलेगा टेम्परेचर के फॉर्म में, ये हो जाएगा आपका air standard efficiency for Brayton cycle, क्या हो जाएगा आपका 1 minus T4 minus T1 upon T3 minus T2। यहाँ तक तो आप लोगों को क्लियर हो गया। अब मैंने क्या किया, प्रोसेस अप्लाई किए, कौन कौन सा process, 1 to 2 and 3 to 4, 1 to 2 and 3 to 4। तो स्टैंडर्ड ये क्या होता है, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होता है। तो स्टैंडर्ड फॉर्मूला क्या होता है, T2 by T1 is equal to P2 by P1 की power gamma minus 1 upon gamma is equal to V1 by V2 की पावर गामा। यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। तो इसको आरपी बोलते हैं, प्रेशर रेशियो। हम P2 by P1 को क्या बोलते हैं, आरपी प्रेशर रेशियो। इसको पुटअप किए तो आपको एक इक्वेशन मिलेगा, सिमिलर टू यहाँ से आपको सेकंड इक्वेशन मिलेगा। दोनों में देखिए आप इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2 में देखिए राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड साइड भी आपस में इक्वल होंगे, तो ये हो गया। यहाँ से मैंने क्या किया, रीअरेंज किया, हमने क्या किया, T4 को यहाँ ट्रांसफर कर दिए, T2 को यहाँ ट्रांसफर कर दिए, तो आपको इक्वेशन क्या मिला, T4 by T1 is equal to T3 by T2। उसके बाद उसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ से T1 common निकाल लिया और इस पॉइंट से हमने T2 common निकाल लिया, ठीक है, T1 common and T2। तो आपको फाइनली क्या मिला, यहाँ से T1 और T2 common निकालने के बाद ये टर्म्स मिले और हम T4 by T1 को क्या लिख सकते हैं, T3 by T2, कहाँ से, this equation, clear. फिर उसके बाद ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे और आपको इक्वेशन फाइनली क्या मिलने वाला ये। और तो ब्रेटन साइकिल की एफिशिएंसी किस पर डिपेंड करती है, only for RP, that means pressure ratio और हीट कैपेसिटी रेशियो जो होता है गामा, ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है। जैसे कि डायटोमिक गैसेस के लिए 1.4 हो गया, मोनोएटॉमिक गैसेस के लिए 1.66 हो जाता है एंड और पॉलीएटॉमिक के लिए क्या 1.33। समझ आ रहा है, ठीक है। अगर मैं ड्रॉ करूं, अगर एफिशिएंसी वर्सेस आरपी अगर ड्रॉ करें तो क्या होने वाला है देखिए, ठीक है। अगर मैं ग्राफ ड्रॉ करने वाला हूं, ठीक है, ग्राफ हम ड्रॉ करेंगे, ये देखिए किसके किसके बीच ग्राफ ड्रॉ करने वाले हैं हम। हॉरिजॉन्टल एक्सिस में आरपी रख लेते हैं, क्या रख देते हैं, और इसमें थर्मल एफिशिएंसी रख देते हैं, ठीक, ओके। तो आरपी की वैल्यू आप वैल्यू पुटअप करेंगे, इसको कांस्टेंट कीजिए, आप आरपी की वैल्यू बढ़ाएंगे, फिर आरपी की वैल्यू 2, 4, 6, 10, तो एफिशिएंसी क्या क्या आएगी हम यहाँ देखें। तो ऐसे जब निकालोगे तो ये वैल्यू किस टाइप का कर्व बने, इस टाइप का, ठीक है। यहाँ आप आरपी की वैल्यू रखते जाइए 2, 4, 6, 8, 9, 10 ऐसे, तो आपको एक ग्राफ फ्लो होगा, समझ आ रहा है। तो जैसे जैसे आरपी की वैल्यू बढ़ाएंगे तो थर्मल एफिशिएंसी की वैल्यू बढ़ जाए। ये हो गया आपका आइडियल ब्रेटन साइकिल के लिए एफिशिएंसी का फॉर्मूला कैसे डिराइव होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे एक्चुअल साइकिल कैसे वर्क करते हैं। ये आइडियल केस है, समझ आ रहा है, ये क्या आपका आइडियल केस है। एक्चुअल में क्या होगा ये बताऊंगा। तो आइडियल केस में क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट मिल गया आपको, जो वर्किंग फ्लूइड है वो गैस हम लोग कंसीडर करेंगे, क्लियर। तो जो गैसेज जो हो जाएगा वो एयर ले लेंगे, वर्किंग फ्लूइड क्या है, गैस, एयर ले लेंगे, ठीक है, एयर लेंगे, उसको हम लोग सर्कुलेट करेंगे और <clears throat> वो जो गैस है वो परफेक्ट गैस लॉ को फॉलो करेगा। तो सम एजम्पशंस थे, उसको फॉलो करने के बाद आपका ये डेरिवेशन आया, ठीक है। I hope आप लोग को समझ आया होगा, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट देखने वाले हैं एक्चुअल ब्रेटन साइकिल, ओके।